हेलो फ्रेंड्स, मैं दिव्या। स्टार्ट करते हैं part two chapter three terrestrial ecosystem Shankar IAS environment से। तो मैं एक करेक्शन बताना चाहती हूँ। Last I mean previous part में uh, खराई कैमल पे क्वेश्चन दिया गया था जो कि 2016 PRELIMS में आया है। इसमें एक्चुअली ऑप्शन मैंने डी बताया था, लेकिन ऑप्शन इसका है ए, ठीक है। वन एंड टू जो थर्ड स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है, ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, ये रॉन्ग है, रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। तो आप ये करेक्शन कर लीजिए। फिर चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आपने Vysh IAS channel को SUBSCRIBE नहीं किया है आप SUBSCRIBE कीजिए और इन वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, दूसरों से शेयर करवाइए, ठीक है। और फिर आप रिस्पॉन्स अच्छा दीजिए, क्योंकि ये हमारे लिए एक अच्छा मोटिवेशन होता है ताकि हम और काम कर सकें, अच्छा कंटेंट बना सकें। और फिर अगर आपको Vysh IAS की कोई टेस्ट सीरीज़ चाहिए तो आप थंबनेल पर दिए हुए नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं state of Indian forest report 2019 से। ये रिपोर्ट एक्चुअली बुक में 2017 दी गई है, मैंने 2019 इसलिए लिखा है क्योंकि ये हर दो साल में एक बार आती है। लेटेस्ट ये है, 2021 का आना बाकी है, ठीक है। तो ये इस सीरीज़ की, इस, ये, ये जो 2019 है वो सिक्सटीन्थ रिपोर्ट है इस सीरीज़ की, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिजिटल इंडिया का मिशन है उसे मद्देनज़र रखते हुए इसे किया गया है। इसमें असेसमेंट किया जाता है, जो फॉरेस्ट के जो भी डेटा होते हैं उस उनका असेसमेंट होता है कि किस तरह से हम हमने बेहतर किया या हमने ख़राब किया, परफॉर्मेंस देखा जाता है फॉरेस्ट की रिपोर्ट के हिसाब से, फॉरेस्ट में किस तरह से अच्छा हुआ या बुरा हुआ है, ठीक है। और ये जो डेटा है वो डिजिटली कलेक्ट किया जाता है, सैटेलाइट डेटा पे पूरा बेस्ड होता है। उसके बाद ये कहा गया है जो इसमें इस रिपोर्ट में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है फॉरेस्ट के, के बारे में, जैसे कि फॉरेस्ट कवर, मतलब कितना फॉरेस्ट का कवर है, कितना ज़्यादा हमारे यहाँ फॉरेस्ट का एरिया है। फिर ट्री कवर देखा जाता है, वहाँ पे ट्री कितने हैं, मैंग्रोव हो गया, और फिर बाद में ग्रोइंग स्टॉक, वहाँ पे स्टॉक कितना है, उस फॉरेस्ट के अंदर कितना है, फिर बाहर कितना है, फिर कार्बन स्टॉक देखा जाता है, और इंडिया के फॉरेस्ट टाइप्स में कहाँ कहाँ कैसा है, फिर वहाँ पे फॉरेस्ट फायर की मॉनिटरिंग की जाती है, forest cover different different slopes और एल्टीट्यूड्स में कैसा है, हिली एरियाज़ में ऑब्वियसली कुछ अलग होगा। तो इस तरह से ये सब देखा जाता है। जो फॉरेस्ट से रिलेटेड है हर पैरामीटर को इसमें जांचा जाता है। फिर special thematic information on forest cover such as hilly hilly areas में, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स में तो ये ऑब्वियसली थोड़ा अलग ही डेटा होगा, तो उसे भी ध्यान में रखा जाता है। नॉर्थ ईस्ट रीजन देखिए, नॉर्थ ईस्ट रीजन तो यूपीएससी का एक तरह से फेवरेट है, तो इस पर आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो ये भी सेपरेटली इस रिपोर्ट में नॉर्थ ईस्ट ये सब के बारे में सेपरेटली यहाँ पे दिया जाता है। ये हर दो साल में आता है, ये भी हमें याद रखना है, दो साल में biennial assessment of forest cover in the of the country. तो पूरे कंट्री में जो फॉरेस्ट कवर है उसका हर दो साल में असेसमेंट किया जाता है, मतलब टेस्ट किया जाता है। तो मिड रेजोल्यूशन सैटेलाइट डेटा के बेस पर, ठीक है। तो सैटेलाइट डेटा मेनली हमें क्या है, डिजिटल डेटा के ऊपर किया जाता है। और इस डेटा का interpretation L I S S three, three data के थ्रू होता है, जो कि कहाँ से मिलता है हमें, I R S S. ये देखिए इंडिया का जो अपना है navigation system, Indian remote sensing satellite data, ठीक है। यहाँ पे सैटेलाइट का नाम दिया गया है रिसोर्स सेट टू। तो रिसोर्स सेट टू के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ इसके थ्रू डेटा कलेक्ट किया जाता है, जिसका रेजोल्यूशन है, स्पेशल रेजोल्यूशन है two point three, five metre और scale of interpretation one is to five fifty thousand. तो ये देखिए इतना इंपॉर्टेंट मुझे तो नहीं लग रहा, तो आप फिर भी देख सकते हैं थोड़ा बहुत याद रखने के लिए। तो इससे क्या होता है, मॉनिटर किया जाता है फॉरेस्ट कवर, और फॉरेस्ट कवर में क्या क्या चेंजेस आए हैं, घटा है या बढ़ा है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी और नेशनल लेवल पे भी। तो हर हर माइन्यूट डिटेल इसमें देखा जाता है। और इस इंफॉर्मेशन को सिर्फ अपने तक रखा नहीं जाता है, इसे ग्लोबली भी यूज़ किया जाता है। ग्लोबल इंटर इन्वेंट्रीज को भी प्रोवाइड किया जाता है, जैसे कि ग्रीन हाउस इन्वेंट्री हो गया, ग्रोइंग स्टॉक हो गया, कार्बन स्टॉक हो गया, फॉरेस्ट रेफरेंस लेवल हो गया, और international report, report to U N F C C, ठीक है। U N F C C बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी देते हैं। फिर नए टा-, न्यू टारगेट्स अंडर सी सी डी, फिर ग्लोबल सी सी डी climate change, okay, climate change से रिलेटेड है। और ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट हो गया, जी एफ आर ए हो गया, फिर एफ ए ओ, उनकी प्लानिंग में भी ये हेल्पफुल होता है। और साइंटिफिक मैनेजमेंट ऑफ, इससे क्या होता है कि साइंटिफिक मैनेजमेंट ऑफ फॉरेस्ट में भी हेल्प की, हेल्प होता है, ओके। और फिर जो सैटेलाइट डेटा होता है, ये पूरी, जो पूरे कंट्री का है ना, ये पूरी तरह से सैटेलाइट डेटा पे ही बेस्ड होता है। इस, इस पीरियड, टाइम पीरियड से, जैसे अक्टूबर टू टू थाउजेंड सेवनटीन से लेकर फरवरी टू थाउजेंड एटीन तक पूरा जो कि डेटा था वो सैटेलाइट डेटा के थ्रू प्रोक्योर किया गया था। तो यहाँ पे ये पी आई बी से लिया गया है, यहाँ पे forest green cover in India ये दिया गया है। तो ग्रीन कवर आप समझ सकते हैं फॉरेस्ट का एक्सपेंस कितना है उसके बारे में दिया गया है। तो जो इंडिया में टोटल फॉरेस्ट कवर है ये ईयर 2019 है, आप याद रखिए, अभी इस साल का आना बाकी है। टोटल फॉरेस्ट कवर अभी तक कितना है, eight eighty point seven three million hectare, जो कि टोटल जो जियोग्राफी, जियोग्राफिकल एरिया है, ठीक है, उस, उसका twenty four point five six percent है। इंडिया का पूरा जो जियोग्राफिकल एरिया है उसका twenty four point six twenty four point five six percent है, ओके। और जो टॉप थ्री स्टेट्स है जहाँ पे फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है, ठीक है, इंक्रीज हुआ है, वो कहाँ है, वो कौन कौन से, पहला है कर्नाटका, फिर है आंध्र प्रदेश, उसके बाद केरला, तीनों सदर्न स्टेट्स हैं। उसके बाद एरिया वाइज कहाँ पे है, सबसे ज़्यादा एरिया वाइज कहाँ पे है उस हिसाब से दिया गया है। तो पहला है मध्य प्रदेश, उसके बाद आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर है छत्तीसगढ़, उसके बाद उड़ीसा और महाराष्ट्र। फिर हम देखते हैं ग्रासलैंड ECOSYSTEM. तो ग्रासलैंड ECOSYSTEM अभी तक हमने टंड्रा देखा पहले, फिर हमने फॉरेस्ट देखा, अब हम देखेंगे ग्रासलैंड। ग्रासलैंड में जो, जो रेनफॉल होती है वो 25 टू 75 सेंटीमीटर पर ईयर होती है। तो इतना, इतनी ज़्यादा नहीं होती कि जितना फॉरेस्ट में होती है, और इतनी कम भी नहीं होती जैसे कि ट्रू डेजर्ट में होती है। ट्रू डेजर्ट में काफ़ी कम रेनफॉल होती है। जनरली टेम्परेट क्लाइमेट में इन्हें पाया जाता है, जैसे कि हाई हिमालयाज हो गए। और जो बाकी जो इंडिया का पार्ट है वहाँ पे ग्रासलैंड कैसे होते हैं, उन्हें, उन्हें स्टेपीज और सवाना में डिवाइड किया गया। और ये जो स्टेपीज और सवाना के मेजर डिफरेंसेस क्या हैं वो देखते हैं। स्टेपीज में क्या होता है, जो फॉरेज, फॉरेज होता है जो एनिमल खाते हैं प्लांट मटेरियल, तो उसे फॉरेज कहते हैं। तो वो जो फॉरेज होता है वो सिर्फ ब्रीफ वेट सीजन में ही अवेलेबल होता है स्टेपीज में, लेकिन सवाना में ना कि सिर्फ, ना, ना कि सिर्फ वेट सीजन में बल्कि ड्राई सीजन में भी अवेलेबल होता है। तो ये मेन डिफरेंस है। उसके बाद स्टेपीज ना, स्टेपीज मोस्टली पाए जाते हैं वेस्टर्न राजस्थान, क्योंकि वो ज़्यादा ड्राई होता है, वहाँ पे सैंडी और सलाइन सॉइल होती है, वहाँ का क्लाइमेट सेमी एरिड होता है और वहाँ की जो रेनफॉल होती है वो काफ़ी कम होती है, 200 मिलीमीटर पर ईयर से भी कम होती है। और ड्राई सीजन होता है, और ड्राई सीजन काफ़ी लंबा होता है, जैसे टेन टू इलेवन मंथ्स, लगभग पूरा साल ही हो गया, तो एक दो महीने छोड़ दे तो टेन टू इलेवन मंथ्स होते हैं। और जो रेनफॉल होती है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा वेरिएशंस देखी जाती है। वहाँ वहीं जो सेंट्रल और ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ राजस्थान हो गए, वहाँ पे हमारा सवाना, सवाना की तरह होता है। वहाँ पे क्या है, जो रेनफॉल होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है और जो ड्राई सीजन होता है वो भी कम होता है कंपैरेटिवली। जहाँ पे वहाँ पे तो 10 से लेकर 11 महीने था, यहाँ पे 6 टू 8 मंथ्स है। और यहाँ पे सवाना ग्रेजिंग ECOSYSTEM यहाँ पे डेवलप हो गया है। और light shade cause by sparse population of trees, ठीक है। ये खेतरी जो है, खेतरी को पूछा गया था, इसके बारे में यूपीएससी में पूछा गया है, तो इसे ध्यान से देखिए। तो ये खेतरी है ना, ये यहाँ पे क्या होता है, इसको ये ग्रो, ये जो ट्री है ये ग्रास की जो ग्रोथ को प्रमोट करता है, ठीक है। और यहाँ पे स्पार्स पॉपुलेशन होती है, ठीक है। स्पार्स मतलब फैली हुई पॉपुलेशन, तो फैली हुई पॉपुलेशन होती है इस ट्री की, खेतरी ट्री की, ट्री की। और जो सवाना है is derive from humid, humid forest, क्योंकि यहाँ पे कंपैरेटिवली मॉइस्चर ज़्यादा होता है इसलिए ह्यूमिडिटी होती है। तो इसी वजह से यहाँ पे क्यों होता है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन और, और शीप ग्रेजिंग, मतलब जो शीप होते हैं वहाँ पे चरते हैं, तो उस वजह से इस तरह का क्लाइमेट, इस तरह का यहाँ पे, अ, ग्रासलैंड डेवलप हुआ है।
फायर, फायर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ग्रासलैंड के मैनेजमेंट के लिए। हमने फॉरेस्ट में भी देखा था, फॉरेस्ट फायर का भी काफ़ी रोल होता है, और लेकिन यहाँ पे भी फायर का रोल होता है ग्रासलैंड के मैनेजमेंट के लिए, एक तरह से पॉजिटिव रोल ही होता है। तो यहाँ पे बताया गया मॉइस्ट कंडीशंस में क्या होता है, ज़्यादातर ग्रास ही ज़्यादा जलते हैं, ट्रीज नहीं जलते, ग्रास ज़्यादा जल जाते हैं। और ड्राई कंडीशंस में ऐसा होता है कि जो फॉरेस्ट, जो फायर होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, एक तरह से वो नेसेसरी मतलब इंपॉर्टेंट होता है, ताकि उस ग्रासलैंड्स को जो बाहर की इन्वेसिव स्पीसीज होती हैं, ऐसी स्पीसीज जिनकी ज़रूरत नहीं है लेकिन वो फैलती जाती है, इन्वेसिव होती है, वहाँ के जो लोकल स्पीसीज को वो हार्म करती हैं, एक तरह से नुकसान पहुँचाती है। तो उनके जल, उन, उनके, उनके इरेडिकेशन, उन्हें हटाने में जो फायर होता है अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसलिए वहाँ पे ज़रूरी होता है। और जो फा-, फायर होता है उसके वजह से क्या होता है, जो फॉरेज है, फॉरेज मैंने अभी बताया था, फॉरेज की यील्ड भी बढ़ जाती है। उससे क्या होगा, तो फिर वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होगा, क्योंकि एनिमल्स को जो अवेलेबल खाना है वो ज़्यादा मिलेगा। फिर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है, ये भी आप देख सकते हैं। तो ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे। तो यहाँ पे do you know, आप क्या आप जानते हैं, इसमें ये बताया गया है कि जो हाथी होता है उसकी एक सूंड होती है, तो सूंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और बहुत सारे काम कर सकती है, मल्टी फंक्शनल होती है। उसमें नोज, उसकी नाक भी आती है और अपर लिप, ऊपर वाला होठ भी आता है, ठीक है। तो इस वजह से ये काफ़ी पावरफुल, सिंगल पावरफुल ऑर्गन होता है। ये छू सकता है, ये घास को छू सकता है, स्मेल कर सकता है, सूंघ सकता है, और इतना सेंसिटिव होता है। एक तो इतना पावरफुल भी होता है कि एक पूरे पूरे के पूरे पेड़ को उखाड़ सकता है, और छोटे से छोटा एक मटर के, मटर के दाने जितना जो छोटी चीज़ भी पड़ी हो नीचे से उठा सकता है। और <clears throat> और इतना लंबा होता है कि जो, जो ट्री है, मतलब जो लंबे लंबे पेड़ हैं उस तक भी पहुंच के अपना कुछ भी निकाल सकता है, और इससे पानी पी सकता है, चूस सकता है, ठीक है। तो मल्टी फंक्शनल होता है, इसमें यही कहा गया है। फिर ग्रासलैंड की इंपॉर्टेंस क्या है और वहाँ के जोन्स क्या क्या हैं, तो देखते हैं। Livestock play, livestock wealth plays a crucial role in Indian life, ठीक है। तो ऑब्वियसली जो, जो लाइव स्टॉक होते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं इंडियंस के लिए, और यही मेजर, मेजर सोर्स होते हैं किस चीज़ के लिए, फ्यूल हो गया, ड्रॉट पावर हो गया, न्यूट्रिशन हो गए, रॉ मटेरियल्स हो गए। तो ये जो इन, जो विलेज है उनका तो पूरा इसी से चलता है, ठीक है। तो इसलिए ग्रासलैंड्स उन लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और उस, उसी वजह से लाइव स्टॉक्स भी, तो लाइव स्टॉक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो फिर grassland biomes are important to maintain the population of many domesticated. अब लाइव स्टॉक इंपॉर्टेंट है तो उन्हें सस्टेन करने के लिए ग्रासलैंड बायोम्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, वो वहीं पे रहते हैं, तो उन्हें डोमेस्टिकेट मतलब पालतू बनाया जाता है और उससे उन, उनका चलता है, ठीक है। तो इसलिए विलेज इंडस्ट्री के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला आता है सेमी एरिड जोन।
सेमी एरिड तक अभी तक पता ही चल गया होगा, थोड़ा ड्राई जोन होता है। तो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? नॉर्दर्न पोर्शन ऑफ, अ, गुजरात हो गया, फिर राजस्थान एक्सक्लूडिंग अरावलीज, अरावलीज को हटा दें, फिर वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, ठीक है। तो टोपोग्राफी, अब देखिए ऊबड़ खाबड़ होने की वजह से ये जो हिल्स होते हैं वो हिल्स और सैंड ड्यून, सैंड ड्यून्स आप जो रेत के ऐसे टीले होते हैं ना उन्हें कहते हैं सैंड ड्यून्स। इसकी वजह से तो क्या, थोड़ी क्या है जो, अ, टोपोग्राफी है वो हिल डुल जाती है, ठीक है। फिर आता है dry sub humid zone, dry sub humid zone. तो ये पूरा पेनिनसुलर इंडिया, जो ये पूरा इंडिया का जो पेनिनसुलर एरिया है पूरा आता है एक्सेप्ट नीलगिरीज के अलावा, ठीक है। नीलगिरीज में ऐसा नहीं होता। फिर moist sub humid zone, moist sub humid zone, humid zone में क्या क्या आता है? गंगा एल्यूवियल प्लेन, तो पता ही होगा जो गंगा वाली जहाँ पे, अ, एकदम मतलब जो काफ़ी उपजाऊ ज़मीन होती है, तो ये जो एलुवियल प्लेन्स होते हैं ये एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। तो गंगा एलुवियल प्लेन इसमें आता है, इन नॉर्दर्न इंडिया में ये पाया जाता है, मोस्टली यूपी ये सब साइड में ये पाया जाता है। इसके बाद the topography is low lying and ill drained, तो वहाँ पे जो ल-, नीचे होती है और वहाँ पे अच्छे से ड्रेनेज नहीं हो पाती है, पानी का रिसाव नहीं हो पाता है। उसके बाद ह्यूमिड माउंटेन रीजन, ठीक है, तो माउंटेन से पता चल रहा है माउंटेन ही होगा, हिली होगा। तो this, this extends to humid mountain regions and moist sub humid areas of Assam हो गया, मणिपुर हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश एंड जम्मू कश्मीर। तो लगभग पूरा एंटायर, अ, नॉर्थ बेल्ट जो हो गया पूरा वो इसमें आ जाता है, नॉर्थ और ईस्ट बेल्ट। फिर, फिर देखते हैं अब जो ग्रेजिंग होती है, ग्रेजिंग क्या होती है, जो, अ, जो जानवर हैं घास चरते हैं उसे ग्रेजिंग बोलते हैं। तो ग्रेजिंग के इम्पैक्ट क्या-क्या होते हैं। मल्च, अब ये मल्च क्या होता है, मल्च देखिए अगर एक गार्डन जैसा इमेजिन कर लीजिए, यहाँ पे पेड़ पौधे उगाते हैं, उगाते हैं, तो उस पर जो इस, इस तरह से ढकने के लिए सॉइल के ऊपर एक ढका जाता है, एक परत होती है, उसे मल्च बोलते हैं। ये अच्छा होता है एक्चुअली वेजिटेशन के लिए अच्छा होता है। तो मल्च कवर, अब ग्रेजिंग की वजह से क्या हो रहा है, क्योंकि अब जानवर हैं वो तो ग्रेजिंग करते हैं, खाते हैं, तो उसके साथ ये मल्च कवर जो होता है मल्च भी चला जाता है, तो फिर वो जो मल्च का कवर है वो, अ, कम हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। तो इससे क्या हो रहा है कि जो जेरोफाइटिक प्लांट्स, मैंने जो बताया था इन्वेजिव प्लांट्स होते हैं, इन्वेजिव स्पीसीज होती हैं, उसमें जेरोफाइटिक भी आते हैं। अब ये जेरोफाइटिक रेगिस्तानी होते हैं, ये मतलब ये किसी भी तरह से डिजायरेबल नहीं होते, हमें, हमें ये नहीं चाहिए, अनवांटेड होते हैं। लेकिन ये मल्च कवर बढ़, अ, के घटने की वजह से ये जेरोफाइटिक प्लांट्स बढ़ जाते हैं और बरोइंग एनिमल्स, ठीक है, जो भी उसे खा रहे हैं वो भी बढ़ जा रहे हैं। फिर क्या होता है, जो ह्यूमस, ह्यूमस कवर है वो भी घट रहा है, मतलब एब्सेंट हो रहा है।
अब ये ह्यूमस कवर भी एक तरह से डिज़ायरेबल है, लेकिन ये भी कम हो रहा है। उससे क्या है, जो मिनरल है, सॉइल्स के मिनरल है, वो भी कम हो रहे हैं, वो बुरी तरह से कम हो जा रहे हैं, दब जा रहे हैं। और जब ये मतलब वेट होते हैं, ठंडे होते हैं, तो फिर उससे ठंडे नहीं मतलब गीले होते हैं, तो उससे क्या होता है, जो सरफेस है ना मतलब दलदल जैसा हो जाता है, वो उसमें एक, एक फर्मनेस नहीं होती है, जिससे कि वेजिटेशन पे इफेक्ट पड़ता है। इसलिए ये पडलिंग बताया गया, puddling of the surface layer, तो वो उतनी फर्म नहीं रह जाती है, ये बोला गया है। फिर क्या होता है, disruption of the stratification and periodicity of the primary consumer producers. देखिए प्राइम प्लांट्स की तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अब इस तरह से जो चेंजेस आ रहे हैं, इससे क्या हो रहा है, डिसरप्ट हो रहा है थोड़ा, ठीक है, उथल पुथल हो रही है। तो इस उथल पुथल की वजह से प्राइमरी प्रोड्यूसर्स पे भी काफ़ी ज़्यादा बुरा असर पड़ रहा है। फिर क्या है, breakdown of biogeochemical cycle. तो ये मैंने बताया था, अगर इस इतनी डिस्टर्बेंस आएगी तो ऑब्वियसली इन साइकिल्स पे भी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे कार्बन हो गया, नाइट्रोजन साइकिल हो गया, वाटर साइकिल हो गया, तो इन पर भी थोड़ा बुरा असर पड़ रहा है। फिर water and wind erosion, they completely deteriorate the dry grassland microclimate. तो वाटर इरोजन और विंड इरोजन के वजह से भी ग्रासलैंड्स पे बुरा असर पड़ रहा है। तो ये सारे इम्पैक्ट हैं ग्रेजिंग के, ठीक है, हमें ये याद रखने हैं। फिर देखते हैं डेजर्ट ECOSYSTEM. तो हमने अभी तक ग्रासलैंड भी पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे डेजर्ट। तो ये कहाँ पाए जाते हैं, मोस्टली यहाँ पे रेनफॉल ऑब्वियसली यहाँ पे कम होती है, तो लगभग 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है यहाँ पे। हॉट रीजन्स होते हैं, less with hot region with but uneven rainfall, ठीक है, यहाँ पे रेनफॉल कम होती है। फिर lack of rainfall in mid latitude, ठीक है, तो मिड लैटिट्यूड्स में रेनफॉल कम होती है, वहाँ पे क्या है, हाई प्रेशर जोन होता है, तो वहाँ पे क्या है, हाई प्रेशर जोन होता है। तो जैसे डेजर्ट्स हो गए टेम्परेट रीजन्स में, वो mostly rain shadow, rain shadow areas ऐसे होते हैं जहाँ पे बारिश नहीं गिरती है। क्यों नहीं गिरती है? क्योंकि जो वहाँ के बड़े-बड़े माउंटेन्स होते हैं उन मॉइस्चर को ब्लॉक कर लेते हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पे रेन शेडो पर एक तरह से परछाई पड़ जाती है। फिर आता है हॉट डेजर्ट्स। हॉट डेजर्ट्स कहाँ पे? मोस्टली इक्वेटर के पास और ट्रॉपिक एरियाज के पास पाए जाते हैं। फिर आता है कोल्ड डेजर्ट्स। कोल्ड डेजर्ट्स जैसे कि लद्दाख हो गया, तो ये एल्टीट्यूड मतलब कुछ हाइट में होते हैं, सी लेवल से ऊपर होते हैं, अवे फ्रॉम इक्वेटर भी होते हैं। फिर हो गया पेरेनियल प्लांट जो साल भर रहते हैं, जैसे कि कैक्टस, ये सब वहाँ पाए जाते हैं। क्रोटेस, क्रोसेट, बुश, फिर कैक्टस, ये वहाँ पे पाए जाते हैं, पूरे इस डेजर्ट बायोम में पाए जाते हैं। उसके बाद in shallow depressed, depressed areas with soil deposits, तो जहाँ पे मतलब सॉल्ट, सॉल्ट होता है, सॉल्ट सॉरी, तो ऐसी ऐसी जगह पे जहाँ पे सॉल्ट डिपॉजिट्स हो जाते हैं वहाँ पे गीसवुड, सीपवुड और सॉल्ट ग्रासेस कॉमनली पाए जाते हैं। फिर अगर वहाँ की सॉइल अच्छी है तो इरिगेशन से क्या हो सकता है, वहाँ की सॉइल को प्रोडक्टिव भी बनाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि पूरी डेजर्ट को मतलब बंजर ही पड़ी हुई है, उसे भी प्रोडक्टिव बनाया जा सकता है अगर वहाँ की सॉइल अच्छी हो, अगर इरिगेशन वहाँ पे मिल सके।
तो फिर यहाँ पे दो डू you know हैं, तो क्या आप जानते हैं जो श्री वेंकटेश्वरा जूलॉजिकल पार्क है जो कि तिरुपति सिटी आंध्रा में पड़ता है, वो सबसे बड़ा जू है हम कंट्री का, ठीक है। उसके बाद पोलर बेयर्स होते हैं, वो अच्छी तरह से स्विमिंग जानते हैं और जो उनके, उनके ऊपर एक कोट होता है वो वाटर मतलब उन्हें वाटर से बचाता है और उनका वेब फीट मतलब एक थोड़े से फैला हुआ होता है, उनका जो, अ, फीट होता है वो थोड़ा फैला होता है। फिर देखते हैं फ्लोरा। अब डेजर्ट में फ्लोरा मतलब प्लांट्स कैसे होंगे और फौना मतलब एनिमल्स। याद रखिए फ्लोरा मतलब जो वहाँ के प्लांट्स और फौना मतलब एनिमल्स। तो फ्लोरा, वहाँ पे फ्लोरा कैसे होंगे, मोस्टली श्रब्स होते हैं, लीव्स नहीं होते और छोटे साइज़ के होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं या फिर होते ही नहीं है या फिर थोड़े कांटेदार ऐसे भी होते हैं। क्यों? उससे ट्रांसपीरेशन में, अ, ट्रांसपीरेशन रुकता है और उससे वाटर लॉस कम होता है, ठीक है। फिर देखते हैं जो लीव्स एंड स्टेम होते हैं वो सकलेंट मतलब वो, अ, पानी को चूस लेते हैं एंड और फिर वो वाटर को स्टोर करते हैं। In some plants even the stem contains, कुछ, कुछ प्लांट्स में तो क्या होता है स्टेम्स भी में भी क्लोरोफॉर्म होता है ताकि वो फोटोसिंथेसिस कर सकें। फिर रूट सिस्टम अच्छी तरह से डेवलप्ड होता है और काफ़ी हद तक इस तरह से फैला हुआ होता है, ठीक है, ताकि कहीं पे पानी मिले तो वो, वो ले सके, सक कर सके। उसके बाद एनिमल्स। अब एनिमल्स होते हैं ऐसे जो, अ, पेड़ पौधे, ऐसे पेड़ होते हैं जैसे ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो कि साल में एक साल में ही उनका पूरा साइकिल खत्म हो जाता है। वो एक साल में फूल देते हैं, सब देते हैं और उसी साल ख़त्म भी हो जाते हैं, तो उन्हें एनिमल्स कहते हैं। एनिमल्स जहाँ पे भी प्रेजेंट होते हैं वो जर्मिनेट मतलब उगते हैं, ब्लूम करते हैं और रिप्रोड्यूस भी करते हैं, लेकिन short, short area, short time के लिए, जैसे कि कभी बारिश का मौसम है तभी उगेंगे, बढ़ेंगे और फिर ख़त्म भी हो जाते हैं। लेकिन वो समर और विंटर सीजन में, क्योंकि इस टाइम एक्सट्रीम होता है कंडीशन, तो उस वक्त नहीं करते। फेवरेबल सीजन उनके लिए रेनी सीजन होता है। फिर आते हैं फौना पर, मतलब जानवर कैसे होते हैं। तो वहाँ के जानवर होते हैं फास्ट रनर होते हैं, जल्दी भागने वाले होते हैं। फिर नॉकटर्नल, मोस्टली वो रात को ही रहते हैं ताकि उन्हें दिन की जो सूरज की गर्मी से उन्हें बच, उसे बच सकें, तो वो मोस्टली रात को ही अब जो भी अपना करना होता है काम वो रात को करते हैं। और कंजर्व वाटर तो कैसे करते हैं, जो कॉन्सेंट उनका जो यूरिन होता है उसमें वो काफ़ी कॉन्सेंट्रेट होता है, मतलब पानी की मात्रा उसमें कम होती है। फिर उनके लंबे लंबे पैर होते हैं ताकि वो ज़मीन से दूर रह सकें, ठीक है, उनके पैर लंबे होते हैं। उसके बाद क्या है, हम lizards are insectivores, lizards insectivores insects खाते हैं और काफ़ी टाइम के लिए सर्वाइव कर सकते हैं वहाँ पे, ठीक है, बिना पानी के काफ़ी दिन तक वहाँ पे सर्वाइव कर सकते हैं। Herbivores get water from seeds, ठीक है, तो हर्बीवोर्स सीड्स खाते हैं और उसी, उसी को वो खाते हैं और उसी से पानी को मतलब उन्हें पानी मिलता है। मैमल्स होते हैं, मैमल्स वहाँ पे ऐसे नहीं बिल्कुल नहीं होते, होते हैं लेकिन वो पुअरली अडेप्ट करते हैं, मतलब उनके लिए अडेप्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है मैमल्स के लिए। कैमल जैसा हो गया उसे शिप ऑफ द डेजर्ट कहा जाता है क्योंकि वो काफ़ी दिन बिना पानी के चल सकता है और काफ़ी दूर तक चल सकता है। फिर अब few species of nocturnal rodents, rodents मैंने बताया था पहले भी आपको, जो ऐसे होते हैं जिनके सामने के दांत बड़े-बड़े होते हैं, जैसे चूहा हो गया, ठीक है, तो रॉडेंट्स होते हैं वो भी वहाँ पे रह पाते हैं और वो भी काफ़ी दिन तक बिना पानी पिए जी सकते हैं। फिर इंडियन डेजर्ट, ठीक है, इसे देखते हैं। Indian desert, Thar desert hot होता है, यहाँ पे गर्मी होती है काफ़ी ज़्यादा। तो देखते हैं यहाँ पे क्या है, एक्सेसिव ड्रॉट, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे, अ, पानी मतलब बारिश की कमी होती है, ठीक है, तो उसे ड्रॉट कहते हैं, सूखा पड़ा होता है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सूखे की कंडीशन होती है। उसके बाद रेनफॉल होता है वो बहुत कम होता है, स्कैंटी और इरेगुलर, कोई मतलब रे-, अ, रेगुलरली नहीं होता है, बहुत कम वहाँ पे विंटर रेन्स, मतलब जो, जो सर्दी के टाइम कहीं कहीं पे नॉर्थ इंडिया में ऐसे सर्दी के टाइम, अ, नॉर्थ ही नहीं बाकी जगह भी पड़ती है, जो विंटर रेन्स जिसे बोलते हैं वो यहाँ पे नहीं पड़ती है, काफ़ी कम पड़ती है। और नवंबर से जो मार्च का टाइम होता है वहाँ पे काफ़ी एक्सट्रीम वेदर होता है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ठंडी होती है, कभी-कभी फ्रीजिंग पॉइंट भी, काफ़ी फ्रीजिंग पॉइंट से भी ज़्यादा नीचे चले जाता है वहाँ का टेम्परेचर। और अप्रैल जून टाइम यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, इंटेंस हीट होती है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, इतना कि मतलब चिलचिलाती धूप के जैसे कहते हैं, चिलचिलाती वहाँ पे वो चलती है। और उसी तरह से उतनी ही मुश्किल होता है वहाँ की जो हवा चलती है वो काफ़ी ज़्यादा सुखा देने वाली, सुखा देने वाली होती है, इसे उसे डेसिकेटिंग कहा गया है। एकदम मतलब वो सूखा सूखा चलता है, उसमें बिल्कुल नमी नहीं होती है। रिलेटिवली ह्यूमिडिटी तो वहाँ पे ऑब्वियसली जब इतना सूखा होगा तो वहाँ पे ह्यूमिडिटी का तो नाम ही नहीं, नाम ही नहीं होगा ना, तो ह्यूमिडिटी वहाँ पे रिलेटिव ह्यूमिडिटी काफ़ी लो होती है। और जो क्लाइमेट होता है वो काफ़ी हॉस्टाइल होता है। ऑब्वियसली वेजिटेशन के लिए ये जो क्लाइमेट होता है वो काफ़ी ज़्यादा अनुकूल होता है, मतलब प्रतिकूल, अ, क्या, अ, आई मीन, हाँ, के लिए फेवरेबल नहीं होता, उसके वजह से काफ़ी दिक्कत आती है वेजिटेशन के लिए, ठीक है। और जो होते भी हैं उनको स्पेशल अडेप्टेशन, वहाँ पे अडेप्ट करने के लिए कुछ स्पेशल, अ, एक तरह से स्किल्स की ज़रूरत होती है, ठीक है, तो अलग तरह से अडेप्ट होने की ज़रूरत होती है, वो जो उस तरह से अडेप्ट होते हैं वही वहाँ पे रह सकते हैं। तो एक एग्जाम्पल है इंडियन थार डेजर्ट का, ये देखिए पिक्चर दिया गया है। फिर आता है फ्लोरा। फ्लोरा को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहला है रेन डिपेंडेंट, जो, अ, जो बारिश के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, और दूसरा है सबटेरेनियन वाटर डिपेंडेंट, जो, अ, जो, जो ज़मीन में पानी है उस पर डिपेंडेंट होते हैं।
तो जो पहला पहला है रेन डिपेंडेंट, उसे भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है एफर्नल और दूसरा है रेन पेरेनियल। एफर्नल क्या होता है, ये इनमें क्या होता है, डेलिकेट एनुअल्स होते हैं, ठीक है। और अपेरेंटली इनमें मतलब ये जो जो रेगिस्तान में अडेप्ट करने के लिए जो क्षमता होती है वो नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि ये वाटर पे डिपेंड, रेन वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं, तो इनमें वो अडेप्टेशंस नहीं होती है मोस्टली, ठीक है। ये स्लेंडर मतलब लंबे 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 तने होते हैं, स्लेंडर स्टेम्स सीधे सीधे से, और रू एंड रूट सिस्टम भी उनका वैसा ही होता है, लंबे होते हैं, ऑफन लार्ज, उनके जो फूल होते हैं वो बड़े बड़े होते हैं। They appear almost immediately after immediately after rain, तो रेन के तुरंत बाद, क्योंकि रेन डिपेंडेंट होते हैं तो रेन के हिसाब से ये रहते हैं, तो रेन के तुरंत बाद ये जो फ्लावर्स है वो उग जाते हैं। And developed flowers and fruits are in are in an incredibly short time, ये काफ़ी शॉर्ट टाइम के लिए। एनुअल्स देखिए, एनुअल्स का मतलब यही है, तो ये शॉर्ट टाइम के लिए रहते हैं, मतलब एक साल के अंदर ही इनका पूरा खत्म हो जाता है। And die as as soon as the layer of the soil dries up, अगर जैसी ही वो जो सॉइल की लेयर होती है वो मतलब वो सूखने लग जाती है, ये मर जाते हैं। फिर आते हैं रेन पेरेनियल्स। रेन पेरेनियल्स ये ग्राउंड के ऊपर देखे जा सकते हैं, ठीक है, मोस्टली ये रेनी सीजन, क्योंकि ये रेन डिपेंडेंट है, बट है वो पेरेनियल अंडरग्राउंड सीजन, मतलब ये पूरे साल भर दिखते हैं, ओके। और इनका जो स्टेम होता है, यहाँ पे देखिए स्टेम होता है वो अंडरग्राउंड होता है, पेरेनियल अंडरग्राउंड स्टेम पूरे साल अंडरग्राउंड रहता है, इसका जो तना होता है, स्टेम होता है। उसके बाद है dependent on subterranean subterranean water. तो by far the largest indigenous plants are capable of absorbing water from deep below the ground by means of well developed root system. तो रूट सिस्टम इनका काफ़ी डेवलप्ड होता है, उससे क्या होता है, जो काफ़ी अंदर से ये पानी निकाल सकते हैं, इसलिए ये वाटर पे डिपेंडेंट, सबटेरेनियन वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं, रे सीधा रेन पर मतलब बारिश पर डिपेंडेंट नहीं होते। The main part of which is which generally consist of slender woody tap root of extraordinary length. तो इनकी लेंथ होती है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है, ठीक है, और लंबे होते हैं, और ये ठीक है इस तरह से ये लंबे होते हैं, क्योंकि अडेप्टेशन है, ताकि इन्हें अंदर से काफ़ी अंदर से पानी निकाल सकें। Generally various other xerophilous adaptation, तो क्योंकि यहाँ पे देखिए जेरोफाइलस अडेप्टेशन प्रेजेंट होती है, ये याद रखना है, और उसमें नहीं था, मतलब लगभग नहीं था, वहाँ पे दिया गया है, अपेरेंटली करके दिया गया है, ये भी याद रखिए, ठीक है। तो to such as reduce leaves होते हैं इसमें, अडेप्टेशन देखिए वहाँ पे बड़े बड़े फ्लावर्स बताए गए थे, यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे छोटे छोटे लीव्स होते हैं, थिक ही थिक हैरी ग्रोथ होता है उसमें सकलेंस के लिए, मतलब पानी चूसने के लिए।
फिर कोटिंग ऑफ वैक्स, वैक्स किस लिए कोटिंग की जाती है? ताकि जो पानी है उसमें से ट्रांसमिशन, ट्रांसपीरेशन के थ्रू वाटर लॉस जो होता है वो रिड्यूस हो सके, कम हो सके, इसलिए उस पर थिक क्यूटिकल्स मतलब एक बहुत मोटा सा क्यूटिकल का लेयर होता है। क्यूटिकल मतलब टाइट स्किन, एक एक तरह से टाइट स्किन होती है, ठीक है। उसके बाद प्रोटेक्टेड स्टोमेटा, स्टोमेटा को भी प्रोटेक्टेड किया जाता है ताकि वही है ट्रांसपीरेशन की वजह से वाटर लॉस कम हो सके। तो ये सब इन इन सभी वजह वजह से क्या होता है, ट्रांसपीरेशन को रिड्यूस किया जा सकता है। उसके बाद फौना देख लेते हैं। फौना क्या होते हैं? They are home to most to most magnificent grasslands. तो जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चंस भी आते हैं इसके ऊपर, ठीक है। उसके बाद फिर मैमल्स, ब्लैक बक हो गया, वाइल्ड एस, एस मतलब गधा होता है, फिर चिंकारा हो गया, कैराकल, सैंड ग्राउस, फिर डेजर्ट फॉक, ठीक, डेजर्ट फॉक्स, they inhabit the open plains, ठीक है, ओपन प्लेन्स में, ग्रासलैंड्स में रहते हैं और सलाइन डिप्रेशंस में, डिप्रेशन मतलब एक तरह से एक ये एक गड्ढा टाइप का हो गया, ठीक है। फिर the nesting ground of flamingos, flamingos हो गया, और also and the only known population of Asiatic wild ass, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, एशियाटिक वाइल्ड एस ओनली, और यहाँ पे एशियन एशियाटिक वाइल्ड एस यहीं पे पाया जाता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है in the remote part of great Rann of Gujarat, ठीक है, रन ऑफ कच्छ जिसे बोलते हैं, ग्रे रन ऑफ गुजरात में इसे यहाँ ये पाया जाता है एशियाटिक वाइल्ड एस। उसके बाद माइग्रेशन फ्लाई अवे, तो जो क्रेन्स और फ्लेमिंगो होते हैं माइग्रेट करके आ जाते हैं। उसके बाद कोल्ड डेजर्ट्स, अभी तक हमने काफ़ी हॉट डेजर्ट्स ये सब देखे थे, अब हम कोल्ड डेजर्ट की तरफ जाएँगे। अब आपको अगर ये इमेजिन करना है तो आप लद्दाख इमेजिन करिए, पूरा ठंडा होता है और वहाँ पे वेजिटेशन कम होती है और प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश भी कम होती है, लेकिन स्नोफॉल होती है। तो देखते हैं टेम्परेट डेजर्ट, इन्हें टेम्परेट डेजर्ट भी कहते हैं, कोल्ड डेजर्ट भी कहते हैं। एग्जाम्पल है लद्दाख, लेह, कारगिल, कश्मीर का जो, क्योंकि अभी अलग हो गए हैं तो कश्मीर का जो कारगिल एरिया है, फिर Spiti valley of Himachal Pradesh and some parts of northern Uttaranchal and Sikkim, ठीक है। फिर एरिड एरियाज होते हैं ये, तो इनमें जो इंडियन मानसून का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है, यहाँ पे इन्हें मानसून से कोई लेना देना नहीं होता है, because they lie in rain shadow. तो मैंने रेन शेडो बताया था, रेन शेडो क्योंकि माउंटेन्स के वजह से जो मॉइस्चर है, जो सी से मॉइस्चर आता है उसे ब्लॉक कर लेते हैं माउंटेन्स, इसलिए ये रेन शेडो एरियाज में आते हैं of the Himalayan mountain systems. फिर आते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एक्सट्रीम कोल्ड वेदर, वेदर, फिर डेन्यूडेड टेरेन, जैसे जो ऊपर की परत होती है जिसे सॉइल इरोजन कहते हैं उसे डेन्यूडेशन मतलब निकाल देता है, ठीक है, तो डेन्यूडेड टेरेन होती है वहाँ पे। फिर उसके बाद Not suitable for plant obviously, और, और प्लांट की ग्रोथ के लिए, वहाँ के प्लांट्स के लिए ये सूटेबल नहीं होता। आइसोलेटेड मतलब अलग अलग रहता है, स्कैटर्ड होता है, फैला फैला हुआ होता है एक इधर से इधर, कहीं भी डेंसली नहीं होता। फिर ओवर ग्रेस्ड, क्योंकि वहाँ पे वेजिटेशन ही कम होती है तो जितना होता है उसे भी खा लेते हैं जो वहाँ के हर हर्बीवोर्स प्लांट्स होते हैं, तो इसलिए ओवर ग्रेजिंग होती है। तो herbaceous shrubs are not found, इसलिए उस वजह से हर्बेशियस जो श्रब्स है वहाँ पे नहीं पाए जाते हैं। तो ग्रेजिंग पीरियड सिर्फ तीन से चार महीने का ही होता है, जब थोड़ी बहुत मतलब कंडीशंस फेवरेबल होती है उस वक्त थोड़ी बहुत वेजिटेशन होती है, तो इसलिए ग्रेजिंग पीरियड काफ़ी कम टाइम का होता है, तीन से चार महीने का। अब ये देखिए, ये देखिए, तो ये इस तरह से हम विजुअलाइज कर सकते हैं कोल्ड डेजर्ट को, ठीक है। और थोड़े कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिए गए हैं, जैसे कि सिवियर एरिड कंडीशंस, क्योंकि काफ़ी ड्राई एटमॉस्फेयर होता है, मॉइस्चर ना के बराबर होता है। Temperature less than zero degrees, और कभी-कभी तो ये जो होता है minus five, minus fifty degree तक भी चला जाता है। विंटर्स के टाइम माइनस फिफ्टी डिग्री से भी नीचे चला जाता है, फिफ्टी डिग्रीज तक भी चला जाता है। और इनसिग्निफिकेंट मानसून, जैसे बताया था रेन शेडो एरिया आता है, तो फिर मीन एनुअल रेनफॉल भी काफ़ी कम होता है यहाँ पे। और हैवी, हैवी स्नोफॉल होता है, कब से कब तक, नवंबर से लेकर मार्च तक। और जो सॉइल टाइप कैसी होती है वहाँ पे, सैंडी एंड सैंडी लोम, ठीक है। फिर पीएच क्या होता है, न्यूट्रल से लेकर एल्कलाइन पीएच तक होता है। और फिर सॉइल न्यूट्रिएंट, तो ऑब्वियसली यहाँ पे न्यूट्रिएंट्स जो होंगे उनमें कमी होगी, तो पुअर ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट होता है यहाँ पे, उतनी रिच नहीं होती है यहाँ की जो सॉइल होती है। और सॉइल में काफ़ी कम रिटेंशन, वाटर रिटेंशन जो, क्योंकि सॉइल इस तरह का होती है तो उसमें जो पानी को होल्ड करने की जो क्षमता होती है, वेजिटेशन ही नहीं है तो कहाँ से होल्ड होगा, तो इसलिए पानी को होल्ड करने की क्षमता भी नहीं होती, उसे वाटर रिटेंशन कैपेसिटी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर wind erosion is a common, is more common, यहाँ पे विंड की वजह से ज़्यादा इरोजन होती है, मतलब यहाँ से जो ऊपर की जो लेयर होती है वो निकल जाती है विंड के वजह से। उसके बाद नैरो ग्रोइंग पीरियड, ठीक है, क्योंकि काफ़ी टर्म कम टाइम पे वहाँ पे जैसे तीन से चार महीने दिखा दिखा गया था, वही जो है ग्रोइंग पीरियड है, और वो काफ़ी कम होती है, मोस्टली समर के टाइम होती है ये, ठीक है। और due to aforesaid extreme, अब इन्हीं वजह से, इन्हीं जो कारणों के वजह से, जो कारण ये इसमें बताए गए हैं, एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशंस होता है तो वेजिटेशन काफ़ी स्लो होती है, बहुत कम होती है, ठीक है, और उसी वजह से वो उनका नेचर ऐसा होता है वहाँ पे वेजिटेशन कम होने का। फिर देखते हैं वहाँ की बायोडाइवर्सिटी, किस तरह की बायोटिक कम्युनिटी होती है वहाँ पे। तो पहला है काफ़ी हाईली अडेप्टिव होता है, क्योंकि इस रेयर कंडीशन में रहने के लिए अडेप्ट होना पड़ता है, इंसानों को भी होना पड़ता है, जानवरों को भी होना पड़ता है। तो rare endangered fauna such as Asiatic ibex, Tibetan Tibetan argali, Ladakh urial, bharal, तिब्बतन एंटेलोप जिसे चीरू भी कहते हैं, Tibetan gazelle, wild yak, snow leopard, brown bear, Tibetan wolf, wild dog, a Tibetan wild ass, ये याद रखिए जिसे कियांग कहते हैं, और it is a close relative of Indian wild ass, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद वूली एयर, फिर ब्लैक नेक्ड क्रेन एट्सेट्रा। फिर आता है cold desert comprises of alpine mesophytes, ठीक है, तो एल्पाइन टाइप की यहाँ पे होती है कंडीशन और डेजर्ट वेजिटेशन, तो डेजर्ट जैसी यहाँ पे वेजिटेशन होती है। फिर ड्राई टेम्परेचर, टेम्परेचर जोन, ठीक है, जहाँ पे ड्राई टेम्परेचर जो जोन में जिस तरह के फौना वहाँ पे पाई जाती है वहीं पे वैसे ही यहाँ पे पाए जाते हैं, जैसे कि बेतुला हो गया, सेलिक्स हो गया, फिर जूनिपर्स हो गए, फिर एल्पाइन जोन, जोन में के भी कुछ यहाँ पे पाए जाते हैं, सॉरी फ्लोरा है, यहाँ पे फ्लोरा की बात हो रही है, जैसे जूनिपर हो गए, बर्च हो गए, रोडोडेंड्रॉन हो गए और ग्रासेस हो गए, ठीक है। तो ये यहाँ पे फौना के बता रहे हैं जो ड्राई, ड्राई टेम्परेट जोन के और एल्पाइन जोन के फौना है यहाँ पे, I am sorry flora, okay. फिर आता है परपेचुअल स्नो जोन, यहाँ पे हमेशा स्नो जोन रहता है, तो परमानेंटली फ्रोजन सॉइल होता है, ओके। फिर क्या आ गया, ओक, यहाँ पे क्या और क्या क्या पाए जाते हैं, ओक, पाइन, दियोदार, बर्च, रोडोडेंड्रॉन, यहाँ पे यहाँ के इम्पॉर्टेंट ट्रीज हैं। फिर डेजर्टिफिकेशन, ये भी एक तरह का, जैसे हमने डिफॉरेस्टेशन देखा था उसी तरह से डेजर्टिफिकेशन भी एक चैलेंज है, एक प्रॉब्लम। तो जैसा कि हम देख सकते हैं राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, यहाँ पे डेजर्टिफिकेशन की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है। तो इनके कॉजेज़ क्या हैं? इनकी कॉजेज़ एक्चुअली क्लाइमेटिक नहीं है, बल्कि प्रॉब्लमेटिक ये है कि ये ह्यूमन एक्शंस की वजह से हो रहा है। एरिड और सेमी एरिड रीजन है जैसे, तो वहाँ पे जो इकोसिस्टम है वो काफ़ी फ्रजाइल होता है, तो जो उसका रिस्टोरेशन होता है वो काफ़ी स्लो हो जाता है ऐसे एरियाज़ में, ठीक है। तो और डिफॉरेस्टेशन, माइनिंग, इस तरह की जो एक्टिविटीज़ होती है वो डेजर्टिफिकेशंस को, को बढ़ावा दे रही हैं। कॉजेज़ देख लीजिए, population, population pressure, increase in cattle production, उसके वजह से क्या है, ग्रेजिंग हो रही है। उसके बाद क्या है, इंक्रीज एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ की वजह से, फिर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ की वजह से और डिफॉरेस्टेशन, ये भी एक कॉज है। कंट्रोल मेजर्स, कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, देखिए इंडिया एक सिग्नेटरी है किसका, United Nations convention, convention to combat desertification, UNCCD। और, और कौन कौन से एक्शन लिए गए हैं, national action plan, action programme for combating desertification, कि जिसे 2001 में प्रिपेयर किया गया था, और integrated watershed management programme, फिर national afforestation programme, national mission for green India, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, MNREGA, soil conservation in the catchment of river valley project and flood prone river, national watershed development project for rainfed areas और desert development programme, fodder and feed development scheme.
फिर आता है एफॉरेस्टेशन। एफॉरेस्टेशन तो जैसे रीजन है, जैसे कि राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, पंजाब और ट्रांस हिमालयन रीजन्स, यहाँ पे वेजिटेशन की बहुत कमी है। तो यहाँ पे क्या होता है, लोगों को फायरवुड की ज़रूरत है, टिम्बर की ज़रूरत है, फॉडर मतलब चारे की ज़रूरत है। तो इस तरह के जो घरेलू काम है उसके लिए, डोमेस्टिक कंजम्पशंस के लिए उनको इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। और लाइव स्टॉक, ठीक है, उसके लिए भी इन्हें चारे की ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरह से उनकी ज़रूरत होती है। तो उससे क्या होता है, जो अगर जहाँ अगर वहाँ पे वेजिटेशन ज़्यादा होगी तो उससे क्या होगा, सॉइल इरोजन है उसमें कमी आएगी, उसे उससे बचाया जा सकता है। और क्या बोलते हैं, जो, जो क्लाइमेट है जिसे उसे भी मॉडिफाई किया जाता है, जो हॉस्टल क्लाइमेट है उसे भी मॉडिफाई किया जा सकता है। तो इस तरह से तो इसमें ये कहा गया है कि जो एफॉरेस्टेशन है वो डेफॉरे डेजर्ट का मतलब रेगिस्तान का जो एफॉरेस्टेशन करना काफ़ी ज़रूरी है, वो कभी ना कभी हमें करना ही पड़ेगा, जिससे कि क्या होगा, वहाँ के जो लोग हैं उनकी डिमांड्स को पूरा किया जाएगा। तो लेक्चर को अभी तक देखने के लिए थैंक यू। इसके साथ ही चैप्टर ख़त्म होता है। मैं बाकी चैप्टर्स के साथ फिर आ जाऊँगी। तो आप लोग Vysh IAS को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.